तो यहाँ पे जो है अभी वन बी का क्वेश्चन नंबर थ्री, इसमें हमें करना है कंपेयर द नंबर्स, नंबर को कंपेयर करना है। यूज द सिंबल, ठीक है, greater than, less than, equal to, okay. इसको बोलते हैं ग्रेटर देन, इसको बोलते हैं लेस देन, इसको बोलते हैं इक्वल टू, ठीक है। तो यहाँ पे हम मीन्स अगर नंबर इधर का बड़ा रहेगा तो ये यूज़ करेंगे, अगर इधर का बड़ा रहता है तो ये यूज़ करेंगे, और अगर दोनों सेम रहते हैं तो ये यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है हमें पहला नंबर ए नंबर का ये दोनों नंबर दिए हैं, तो सबसे पहले काउंट करना डिजिट कितने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे है फोर डिजिट, यहाँ पे कितने हैं फाइव डिजिट। तो फाइव डिजिट वाला हमेशा बड़ा ही रहता है फोर डिजिट वाले से, तो इसलिए इसका आंसर क्या रहेगा, इधर का बड़ा है ना, तो इस तरह के, मतलब कि हमें ए का आंसर कैसे लिखना है, देखो नाइन वन टू ज़ीरो और इधर है nineteen thousand four hundred seventeen, ये है नाइन थाउजेंड वन हंड्रेड ट्वेंटी, इसमें पाँच डिजिट है, इसमें चार डिजिट है, तो ये वाला बड़ा रहेगा, ठीक है। ये होगा ए का आंसर। उसके बाद देखो बी का करेंगे सॉल्व। तो देखो बी में देखना है पहले कितने डिजिट्स है, देखो यहाँ पे फोर डिजिट्स है, यहाँ पे कितने वन टू, यहाँ पे फाइव डिजिट है, तो हमेशा इसमें देखो फाइव डिजिट, इसमें फोर, तो फाइव डिजिट का बड़ा रहेगा, तो इसीलिए इसमें क्या रहेगा इसका आंसर बी का, तो बी का रहेगा देखो seven thousand nine hundred eighty six number है, दूसरा है ten thousand two hundred forty five, तो ये बड़ा रहेगा, मतलब ये सिंबल, ठीक है। उसके बाद देखो सी नंबर का, अब देखो सी में यहाँ पे भी कितने डिजिट है फाइव डिजिट, यहाँ पे भी कितने हैं फाइव डिजिट, ठीक है। तो सबसे पहले देखो देखना पहला, मतलब कि किधर से लेफ्ट साइड से देखना सबसे पहला नंबर, देखो यहाँ पे फाइव है और यहाँ पे कितना है सिक्स है, फाइव है सिक्स है, तो फाइव बढ़ा कि सिक्स बढ़ा, सिक्स बढ़ा, तो डायरेक्ट डायरेक्ट बस, मतलब कि ये वाला क्या रहेगा बड़ा रहेगा, मतलब इसको लिखना कैसे फिर, देखो ये five four seven three eight और इधर फिर six four five two zero, तो ये वाला नंबर बड़ा है ना सिक्स नंबर का, तो ये इधर का, ठीक है। उसके बाद देखो डी नंबर का, तो डी में देखो यहाँ पे कितने डिजिट है फाइव, यहाँ पे कितने हैं फाइव, तो अगर ऐसे है सेम सेम मुझे सेम नंबर ऑफ डिजिट्स है, तो देखो पहला नंबर कौन सा है इसमें वन वन है, तो सेम है छोड़ दो, फिर फाइव फाइव है सेम है छोड़ दो, फिर सेवन सेवन है, फिर थ्री थ्री है, फिर नाइन नाइन है, तो मतलब सभी इक्वल ही है, मतलब ये क्या है इक्वल है, ठीक है।
तो डी में आप यूज़ क्या करोगे फिर? डी में डी में one five seven three nine is equal to one five seven three nine, क्योंकि इक्वल है ना ये, तो इक्वल है इसलिए अपन ने यहाँ पे ये सिंबल यूज़ किया। ओके, फिर देखिए ई नंबर का देखते हैं। तो ई में भी देखो आप, ई में देखो यहाँ पे भी फाइव डिजिट है, यहाँ पे भी फाइव डिजिट है, तो क्या करोगे तो अब देखो इधर का लेफ्ट साइड से पहले वाला डिजिट को देखो, देखो यहाँ पे सेवन, यहाँ पे एट, बताओ कौन सा बड़ा रहेगा, एट बड़ा रहेगा, मतलब इसमें ऐसा सिंबल आएगा, तो इसलिए ई का आंसर क्या होगा फिर eight zero six one five is greater than greater than seventy eight thousand nine hundred seventy six. ठीक है, तो ये होगा इसका आंसर ई नंबर का। अब वैसा ही देखना है हमें एफ नंबर का, तो एफ में देखो यहाँ पे फाइव डिजिट है, यहाँ पे फाइव डिजिट है, तो पहला टू यहाँ पे भी टू है, सेम सेम है। फिर दूसरा देखो यहाँ पे फोर है, यहाँ पे थ्री है, तो फोर बड़ा कि थ्री बड़ा, फोर बड़ा, मतलब इसीलिए ये वाला बड़ा रहेगा, मतलब कि twenty four thousand eight hundred sixty five is greater than twenty three thousand nine hundred thirty eight. ठीक है, ओके। उसके बाद जो है बाकी आपको जो है यहाँ से जी नंबर से एच आई जे के एल, तो ये आपको क्या है होमवर्क के लिए है, ठीक है।